हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि 13 अक्टूबर को करवा चौथ 2022 में फास्ट है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि जो भी महिलाएं pregnant हैं, जो भी स्त्री pregnant हैं, तो क्या गर्भवती महिलाओं को करवा चौथ का व्रत रखना चाहिए? और अगर हाँ रखना चाहिए, आपने मन बना लिया है कि फास्ट करना ही है, तो आपको ये व्रत रखते समय कौन-कौन सी सावधानियों का बहुत बेहद ख्याल रखना है, जिससे क्या होगा कि आपको भी नुकसान ना हो और आपके पेट में पलने वाले बच्चे को भी कोई नुकसान नहीं हो। ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है, इसलिए दोस्तों अंत तक इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि बहुत इन्फॉर्मेटिव है और अगर आप pregnant हैं तो इन सभी बातों का खास ख्याल रखें। करवा चौथ का व्रत सुहागिन स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र की कामना के लिए करती हैं, आप सभी को मालूम है। और इस साल ये व्रत 13 अक्टूबर को मनाया जा रहा है। इस दिन महिलाएं सज धज कर पूरे 16 श्रृंगार कर लेती हैं और चंद्रमा की पूजा करती हैं, साथ ही पति की पूजा कर उन्हीं के हाथ से भी व्रत खोलती हैं। तो ये पूरा प्रोसेस जो होता है ये दिन भर का होता है और करवा चौथ का व्रत दिन भर निर्जला रहकर किया जाता है। आप लोगों को मालूम है, आप लोग पूरे दिन में कुछ भी नहीं खाते पीते, लेकिन ऐसे में ज़रूरी हो जाता है कि महिलाएं पूरी तरह से स्वस्थ हों तभी ये व्रत को करें। दिन भर निर्जला रहकर करने वाले इस व्रत को गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानियों के साथ करना होगा, क्योंकि उन्हें पति की लंबी उम्र की कामना के साथ ही अपने बच्चे का भी ख्याल रखना होगा। अगर आप भी गर्भवती हैं और करवा चौथ का व्रत करने जा रही हैं तो इन बातों का ध्यान रखें, क्योंकि जैसे पति ज़रूरी है वैसे आपका बच्चा भी ज़रूरी है। सबसे पहली बात जो आती है, सबसे पहला काम जो आपको करना है वो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। पूरे दिन निर्जला व्रत करने वाली हैं तो सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, क्योंकि गर्भवती महिलाओं को अपनी पूरी कंडीशन के बारे में डॉक्टर को बताकर और उनसे सही सलाह लें। अगर आपकी मेडिकल कंडीशन ठीक नहीं है और डॉक्टर व्रत करने से मना कर रही है तो ज़रूरी है कि आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही काम करें, यानी जैसे वो आपको रिकमेंड करें आप उसको ज़रूर फॉलो करें। अगली जो बात है आपको जिसका खास ख्याल रखना है वो है पूरे दिन आपको भूखे नहीं रहना है। अगर आप pregnant हैं और pregnant होने के बाद भी इस व्रत को कर रही हैं तो ज़रूरी है कि पूरे दिन निर्जला व्रत ना करें।
इससे बच्चे पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। पूरे दिन भूखे रहने की बजाय थोड़ा-थोड़ा खाते रहें, जिससे कि बच्चे को भी एनर्जी मिलती रहेगी। और इसमें आप फलों का सेवन व्रत में आसानी से कर सकती हैं, साथ ही ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल कर सकती हैं। ध्यान रहे कि आप फल को नमक के साथ नहीं खाएं। अगर दिन में पानी नहीं पी सकती तो उसकी जगह आप फ्रूट जूस ले लें, नारियल पानी ले लें, क्योंकि इस टाइम पे आपको अपना ग्लूकोज जो है वो मेंटेन रखना है। अगर आप पूरे टाइम निराजली रहेंगे तो आपका ग्लूकोज लेवल बहुत ही डाउन आ जाएगा। हाइड्रेट रखना है, इसलिए जूस और नारियल पानी का इस्तेमाल करें। अगली जो बात आपको सावधानी रखनी है वो है आप इसमें दूध का सेवन कर सकती हैं। करवा चौथ की सुबह आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो सरगी का खान करते हैं, मतलब सुबह सुबह सरगी खाते हैं। तो ऐसे में सरगी में आपको खास ख्याल क्या रखना है कि सरगी में ऐसी चीज़ों को ज़रूर खाएं जो दिन भर आपको एनर्जी देंगी, ना कि आपको और ज़्यादा बीमार कर दें। जैसे कि सरगी में चाय या कॉफ़ी का सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना है। नॉर्मल कंडीशन में कर सकते हैं, बट आप क्योंकि pregnant हैं इसलिए इसकी बजाय आप दूध पिएं, क्योंकि अगर आप सुबह ही खाली पेट चाय या कॉफ़ी पी लेंगी तो इससे आपको गैस की समस्या होगी और फिर पूरे दिन आपको मतली, चक्कर आना, सर दर्द, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसलिए चाय कॉफ़ी की जगह दूध पीना ज़्यादा बेहतर सब्सटीट्यूट विकल्प हो सकता है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि सुबह वाला जो मील होता है उस पर आपका पूरा दिन डिपेंड करता है। अब आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो है सावधानी वो है कि करवा चौथ के दिन अगर आप गर्भवती महिलाएं व्रत कर रही हैं तो उन्हें दिन भर आराम करना चाहिए। सुबह सरगी में खाने पीने के बाद उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा समय आराम करके ही बिताना है। फिर शाम को पूजा के समय ही उठना है और तैयार होकर पूजा करनी है। इससे आपकी सुस्ती और थकान जो है वो कम रहेगी, यानी आप थोड़ा सा एक्टिव रह पाएंगे। अगर आप पूरे दिन काम करने की कोशिश करेंगी तो इससे आपको बहुत ज़्यादा थकान हो सकती है और भी कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो अगर आपने व्रत करने का डिसीज़न कर ही लिया है तो इन बातों का अगर आप खास ख्याल रखेंगे तो आपका I hope व्रत अच्छे से निकल जाएगा बिना किसी परेशानी के, ना आपको होगी ना आपके बच्चे को होगी, क्योंकि इसमें आपको अपने से ज़्यादा अपने बच्चे का ख्याल रखना है। सो दोस्तों, अगर वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी और आप में से कितने लोग pregnant हैं जो इस व्रत को करने जा रही हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।